आज हम तोहाना के नागरिक अस्पताल में है और इस अस्पताल के डॉक्टर पर जो आरोप लगा है वो कोई मामूली आरोप नहीं है अभी दो-तिन दिन पहले जो मामला आप देख रहे थे खबरों में वो यहीं टोहना के नागरी कस्पताल का है जहां पर डोक्टर ने डिलिवरी के लिए पैसे मांगे ऐसा आरोप महिला के परिजनों ने लगाया है इसके इलावा गल्त इंजेक्शन लगाने का भी आरोप डोक्टर पर लगा है जिसको लेकर महिला का पीजी आई चंडीगड में जो बाजू है वो काटना पड़ा तो अब स्वाल उठता है कि इस टोहना के नागरी कस्पताल में बार-बार भष्टाचार के आरोप क्यों लग रहे हैं यह सोचने वाड़ा विशा और आईए यहां के दो डॉक्टर एसमो है सागुजी उनसे भी बात करेंगे कि मेरे पास से समंद्ध में कुछ प्राप्त नहीं हुए लेकिन मुझे कुछ अख़वार के सुथों से पता लगा कि यहां पर एक डिवरी केस हुआ था मही के अंदर एक फर्स मही को और उसकी नॉर्मल डिलिवरी दॉक्टर सचिन वंगला था और राट राइवी थी उसके बाद नेक्स दे उसको डिस्चार्ज किया जाता है तो उसके बाद वो पेशेंट फॉलॉप में आया था डॉक्टर वंगला के पास इसमें उसको फोड़ा पास कुछ इसकायत आती है नेगलिजनस बोर दोर आज को इंक्वारी कराएंगे जो भी उसके रिजर्ट्स आएंगे उससे डॉक्टर के खिलाब आने का रवाई करेंगे तो सर जो पेशेंट जो महीला इटी टिवरी के लिए उन्होंने रुपए लेने का भी आरोप लगा पास कारवाई करेंगे तो जैसे डॉक्टर साब करोना मारी चली हुई है अभी बोस्ती में बेएक पोजिटिव केसा है तो फीटल में किस परकार की वश्ता की गई है लेकिन पर भी आया है लेकिन हम जो है सितक्राब पते हुए है हम पर हॉस्पिटल के अंदर और क्वांट्री के बाद उनकी जो है अगर ठीक आती है तो हम उसको क्वांट्री से लिए कर देते हैं और हमने पूरी तरह हमारी टीम में लगाता है वार्ड उनके इंदर जाकर इसका सर्वे करें